हेलो my dear students, देखिए shortcut tricks for correct form of verbs की हमने पिछली बार जो फर्स्ट रूल बताया था वो आपको समझ में आ गया होगा। <clears throat> अब मैं इसमें सेकंड रूल बताना चाहती हूँ आपको कि और कौन सी बात ध्यान रखनी होगी जिससे कि हमें पता लग जाएगा कि यहाँ कौन सा टेंस हमें यूज़ करना है। तो देखिए, यदि वाक्य में किसी पास्ट टेंस की घटना का जिक्र किया हो या फिर पास्ट टेंस संबंधी कोई एडवर्बियल यूज़ किया हो तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस का यूज़ किया जाएगा। पिछली बार हमने बताया था कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का यूज़ कहाँ किया जाएगा, लेकिन यहाँ पर क्या बताया जाएगा बच्चों, पास्ट इंडेफिनिट टेंस का यूज़ कहाँ किया जाएगा ये हमें कैसे पता लगेगा। तो एक तो बात हमें ध्यान में रखनी है कि यदि किसी पास्ट टेंस की घटना का, जो घटना घट चुकी है पास्ट में गुजर चुकी है, तो उसका यदि जिक्र किया गया है, है ना, उसका कोई जिसके बारे में बताया है या कोई बताया है कि ये घटना ऐसी हुई थी, ये बात ऐसी हुई थी, तो वहाँ पर, और या फिर पास्ट टेंस से संबंधित कोई एडवर्बियल यूज यूज हुआ हो, हम्म, तो हमें पास्ट इंडेफिनिट टेंस का यूज़ करना होगा। ठीक है, इसके लिए हमें निम्न शब्दों को ध्यान में रखना होगा। अब शब्द क्या है बच्चों, शब्द हैं देखिए, जैसे कि मान लीजिए यस्टरडे आ जाता है <clears throat> आपके सेंटेंस में, यस्टरडे आ जाता है, तो यस्टरडे का मतलब होता है बीता हुआ कल, जैसा कि आपको पता है, है यस्टरडे मीन्स बीता हुआ कल, यानी बीता हुआ कल से हमें पता लग गया कि घटना पास्ट की है। हम्म, या फिर लास्ट वीक यानी पिछले हफ्ते, हम्म, पिछले हफ्ते ऐसा हुआ था, या लास्ट ईयर पिछले वर्ष, इन 2012, 2012 से मतलब 2012 ही नहीं है, यानी वो कोई ईयर, वो साल जो गुजर चुकी है, यानी तो यानी पास्ट में कोई कोई भी ईयर हो, हम्म, उसमें भी अपन क्या यूज़ करेंगे, पास्ट इंडेफिनिट टेंस का यूज़ करेंगे। और अगो, अगो मीन्स होता है बच्चों पहले, हम्म, तो और अगो से, अगो यदि सेंटेंस में है तो भी हमें पास्ट इंडेफिनिट टेंस का यूज़ करना है। और जैसे कि लॉन्ग अगो, लॉन्ग अगो यानी बहुत समय पहले, यदि ये शब्द आए हैं, या फिर वंस अपॉन अ टाइम, जैसा कि आप देखते हैं स्टोरीज़ में होता है, स्टोरीज़ में होता है once upon a time there was a king E T C, यानी बहुत समय पहले की बात है या एक बार की बात है। लॉन्ग अगो आता है तो बहुत समय पहले की बात है, वंस अपॉन अ टाइम आता है तो एक बार की बात है, है वो यहीं से हमेशा स्टार्टिंग होती है स्टोरी की, यानी कि और आपको पता होना चाहिए कि स्टोरी हमेशा पास्ट टेंस में ही होती है। एक बार, एक बार की बात है कि इस तरीके से यदि कुछ हमें सेंटेंस में देखने को मिल रहा है तो बच्चों हम पास्ट इंडेफिनिट टेंस का यूज़ करेंगे। एग्जाम्पल्स देखिए, जैसे कि last year my uncle sent me a wrist watch. पिछले पिछले साल मेरे अंकल ने भेजी मुझको, क्या भेजी? एक <clears throat> कलाई की घड़ी, रिस्ट वॉच, जो कलाई में बांधते हैं, पहनते हैं। तो अब देखिए कहाँ या यहाँ पर क्या यूज़ हुआ है बच्चों, यहाँ पर यूज़ हुआ है लास्ट ईयर। क्या हुआ है? लास्ट ईयर, यानी पिछले साल। तो आपको पता लग गया कि यहाँ पर हमें पास्ट इंडेफिनिट टेंस का यूज़ करना है। और पास्ट इंडेफिनिट टेंस यहाँ पर क्या है, देखो सेंट, सेंड की second form V two, V two किसकी V two? Send, S E N D, send means होता है भेजना। और we to है किसकी यहाँ पर? सेंड की, और वो है sent, S E N T. तो ये शब्द यूज करते ही आपका पास्ट इंडेफिनिट टेंस कंप्लीट हो जाता है। मी ऑब्जेक्ट है ही, और रिस्ट वॉच ये है ही, डबल ऑब्जेक्ट है इसमें, ये भी ऑब्जेक्ट है, ये भी ऑब्जेक्ट है। इससे यहाँ पर हमें कोई मतलब नहीं है, हमें जो यूज़ करना है वो ये देखना है कि यहाँ पर we to का यूज़ करेंगे, सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब का यूज़ करेंगे, क्योंकि हमें पास्ट इंडेफिनिट टेंस यहाँ पर लगाना है। दूसरा है he came to meet me every day last week. वह मुझसे मिलने आती थी या आता था हर दिन। कब? लास्ट वीक, यानी पिछले हफ्ते वह मुझसे हर दिन मिलने आता था। हैं, तो ये उसका नियम था, हम्म, कि वो हर दिन मिलने आता था या आती थी। तो यहाँ पर देखिए हमने क्या लगाया, we to, फिर से second form of verb, come की सेकंड फॉर्म है came, to meet me every day last week. तो इस चीज़ से हमें हम पता लग गया कि ये पास्ट की घटना। देखिए एवरी डे तो प्रेजेंट में भी हमने देखा था, प्रेजेंट टेंस है तो हमने प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में था एवरी डे, लेकिन यहाँ पर लास्ट वीक साथ में लगा हुआ है तो ये कंफर्म हो जाता है कि हमको प्रेजेंट इंडेफिनिट ना लगा के पास्ट इंडेफिनिट टेंस का यूज़ करना है, और वो होता ही वर्ब की सेकंड फॉर्म से पता लगता है हमको, ठीक है। Once upon a time there was a lion. देखिए एक बार की बात है कि एक शेर था, ये स्टोरी की ही फर्स्ट लाइन है। Once upon a time there was a lion. तो वंस अपॉन अ टाइम से हमें पता लग गया कि यहाँ पर भी हमें पास्ट इंडेफिनिट टेंस का यूज करना है। किसका करना है? पास्ट इंडेफिनिट टेंस का। <clears throat> तो ये रूल भी, ये भी एग्जाम्पल आपको समझ में आ गया होगा। और जो एक और एग्जाम्पल है देखिए, I didn't go to school yesterday. अब ये आपको पता होना चाहिए कि जब हम नॉट लगाते हैं तो हमें हेल्पिंग वर्ब की आवश्यकता पड़ती है, और पास्ट इंडेफिनिट में जब नेगेटिव बनाना है या इंटेरोगेटिव बनाना है तो हमको did helping verb को यूज़ करना होता है। डिडंट यानी did did लगाएँगे तब हम नॉट लगा सकते हैं, खाली नॉट हम कभी नहीं लगाते। I didn't go to school, तो डिड से आपको पता लगा कि ये यहाँ पर भी हमें पास्ट इंडेफिनिट टेंस का ये नेगेटिव है, इसलिए लेकिन है पास्ट इंडेफिनिट टेंस ही। तो ये हमें यूज़ करना है। क्यों करना है? क्योंकि यहाँ पर बच्चों देखिए यस्टरडे वर्ड जो दे रखा है, यस्टरडे से हमें बहुत जल्दी पता लग जाता है कि हमें क्या यूज़ करना है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस का यूज़ करना है, क्योंकि ये बीते हुए कल की, बीते हुए समय की बात कर रहा है। तो समझ में आपको आ गया होगा ये रूल भी। और यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो बच्चों कर लीजिएगा, और आप शेयर भी करिए, अपने दोस्तों को बताइए। बिल्कुल इजी लैंग्वेज में देखिए हम कोशिश करते हैं आपको समझाने की। ठीक है, thanks for watching.